राम राम, जय मां भारती, जय हिंदुस्तान। आप सभी का मेरे YouTube चैनल Sach Se Sakshatkar में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आज भारतीय जनता पार्टी के भविष्य और उत्तर प्रदेश में जो 10 उपचुनाव हो रहे हैं उसको कोरिलेट करके एक विश्लेषण बनाने का प्रयास करते हैं और मैं देखता हूं कि ये विश्लेषण आपको कितना अच्छा लगता है, ये समझने का मैं भी प्रयास करूंगा। अगर अच्छा लगेगा तो आप जरूर उत्तर प्रदेश और हिंदुस्तान के सभी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा। हरियाणा के चुनाव हो गए, कश्मीर के चुनाव हो गए, जम्मू कश्मीर के, मेरा दोनों का पहले चुनाव के पहले और बाद का वीडियो देखना आप। निश्चित रूप से एक हद तक मैं सटीक निकला कि हरियाणा में वही होगा जो छत्तीसगढ़ में हुआ और जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी की सीटें बढ़ेंगी। मैं जितना बताया था उससे 3 सीट जरूर कम हुई। खैर आप उसको सुनना। आज क्या है, आज आपको बताऊं, मैं स्पष्ट बता रहा हूं आपको, मैं भारतीय जनता पार्टी अब बिना योगी के अधूरी हो गई। आपको मैं बता रहा हूं, अब अगर मोदी के बाद जब भी प्राइम मिनिस्टर भाजपा से कोई बनेगा तो मेरा कंफ्यूजन क्लियर हो गया है। आपका क्या कंफ्यूजन है बताइएगा कि मोदी जी के बाद अब इस हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर भाजपा के बहुमत आने के बाद योगी जी ही प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। ये मैं डंके के चोट पे मेरा आकलन है, मैं जो आपके सामने रखता हूं। और आपको बता दूं मैं, अगर योगी जी को छेड़ने की कोशिश हुई तो वो एक ऐसे योद्धा हैं, बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा कि वो भाजपा की कभी परवाह नहीं किए। वो हिंदू वाहिनी के बदौलत गोरखपुर के 40-50 सीटों पर राजनीति करते थे। और अगर उनको छेड़ने का प्रयास हुआ तो मान के चलिए भारतीय जनता पार्टी 2004 और 2004 से लेकर जो 14 तक का दौर था उस दौर में भाजपा पहुंच जाएगी। मैं इतना दावे के साथ बोलता हूं। और आज जो 240 सीट आई, जिसमें 35 की सीट करीब करीब उत्तर प्रदेश में कम हुई, वो सिर्फ योगी जी को इग्नोर करना, योगी जी से सलाह, उनके सलाह को ना मानना और उनके प्रत्याशियों को एक टिकट ना देना, जो मैं बता चुका हूं। आप सुनिएगा जरूर वोटिंग के पहले और बाद का। आज क्या है, 10 उपचुनाव है, एक दो सीट थी, एक आरएलडी के पास मीरापुर और एक मझवा निषाद पार्टी के पास। 5 सीट इसमें सपा के पास थी और 3 सीट भाजपा के पास थी। मेरे ख्याल से खैर, फूलपुर और गाजियाबाद। मीरापुर जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आरएलडी के पास थी, आरएलडी अभी भाजपा के साथ आ गई। मेरे को लगता है कि 9 सीट पे भाजपा लड़ेगी, क्योंकि निषाद पार्टी को मना लिया जाएगा, क्योंकि एक एक सीट की लड़ाई है। भले निषाद पार्टी का कैंडिडेट भाजपा से लड़ ले, आरएलडी का एक मीरापुर सीट जाएगी।
लोकसभा में योगी को किनारे करने का आप सबने देख लिया है। लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूं, अगर योगी जी के ऊपर सौंपा गया, शायद सौंपा जाएगा दसों चुनाव, तो याद रखना आप, रिजल्ट आएगा एक डेढ़ महीने बाद। चुनाव डिक्लेयर नहीं हुए हैं, प्रत्याशी घोषित नहीं हुआ है, कैसे कैसे लड़ेंगे ये तय नहीं हुआ है। लेकिन आपको मैं बता दूं, उत्तर प्रदेश में मोदी से कई गुना ज्यादा लोकप्रिय योगी जी हैं। मैं पहले भी बोला था, मैं आज नहीं बोल रहा हूं इस बात को। जब मैं लोकसभा का बना रहा था तब भी मैं बोला कि योगी जी आप सेकंड नंबर में पुश करिए और योगी जी को सामने रखिए, आप पीछे रहिए। पूरे देश में भले आप आगे रहिए, लेकिन उत्तर प्रदेश में आप योगी के पीछे रहिए। लेकिन मेरी बात को किन्ने माना किन्ने नहीं माना मैं नहीं जानता, परिणाम आपके सामने है। पूरे उत्तर प्रदेश में बात फैल गई कि योगी जी को किनारे लगने लगाने का खेल हो रहा है और वहां की जनता योगी जी के कारण और गलत टिकट वितरण के कारण, जो मीडिया में नैरेटिव चलता है ना, आपको बता रहा हूं मैं, मैं पहले भी बोल रहा हूं, आज भी बोल रहा हूं कि संविधान, आरक्षण, पीडीए, फलाना ढेका, अगर योगी जी के हिसाब से टिकट बसता तो मैं दावे के साथ बोलता हूं मिनिमम साठ पैंसठ सीट आता, सत्रह अठारह सीट भारतीय जनता पार्टी पांच हजार, दस हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार, चालीस हजार से हारी, जिसका मैं वीडियो बना चुका हूं। आज मैं आपको बता देता हूं कि आने वाला भविष्य योगी जी का है। योगी जी जब भी मोदी, मोदी जी पद छोड़ेंगे और अगर भाजपा के लोगों ने गलती की तो याद रखना भाजपा को बुरे दिन बहुत जल्दी देखने पड़ेंगे। जैसे आडवाणी जी को आगे किए, भाजपा को बुरे दिन देखने पड़े, उसी तरह से अगर मोदी जी को आगे किए तो 2014, 2019 और इवन 2024 भी मोदी जी के नाम पर वोट पड़ा। कुछ अपवाद हो सकते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में मैं फिर बोल रहा हूं, योगी जी सबसे बड़े नेता हैं, मोदी जी उनके सामने कहीं नहीं टिकते। अगर 20 पॉइंट को मैं गिनूं तो 20 में योगी जी हैं और 12-13 में मोदी जी हैं। ये 10 का बाई इलेक्शन अभी घोषित नहीं हुआ है। प्रारंभिक आकलन आपको बता दूं मैं, भारतीय जनता पार्टी 3 से ज्यादा सीट जीतेगी, जो 3 सीट थी। और एक बात और बता दूं भाइयों, जिस प्रकार से अयोध्या का नाम ले लेकर, खासकर न्यूज 24 चैनल देखना आप, वो फैजाबाद लोकसभा बोलते ही नहीं है, अयोध्या अयोध्या, बीजेपी अयोध्या गए, जानो मानो इन लोगों ने सुपारी ले ली हो हिंदू धर्म को खत्म करने के लिए, राम मंदिर को बदनाम करने के लिए, खासकर न्यूज 24 का नाम ले रहा हूं मैं। अयोध्या लोकसभा, अयोध्या लोकसभा, अयोध्या।
आप रायपुर को भाटापारा बोलोगे क्या? बोल के दिखाओ, बोल के दिखाओ। आप बिलासपुर को मुंगेली बोलोगे क्या? बोल के दिखाओ। भाई साहब, लोकसभा फैजाबाद bjp हारी है, फिर बोल रहा हूं अयोध्या bjp विधानसभा जीती है। ये बार बार अयोध्या अयोध्या बोलकर प्रभु राम की अवमानना करते हैं और राम मंदिर की प्रतिष्ठा को ये डेंट लगाने की कोशिश करते हैं। न्यूज़ 24 जैसे चैनल, मैं उनसे निवेदन करता हूं कि कृपया जो कानूनन है, जो संविधान सम्मत है, उस लोकसभा का नाम फैजाबाद है। आप फैजाबाद क्यों नहीं बोलते? आप मालूम है मेरे को कि आप क्या नैरेटिव फैलाना चाहते हो, लेकिन हमारे जैसे लोग गलत होने नहीं देंगे। आपको बता रहा हूं मैं, मिल्कीपुर सीट को भी देख लेना। इस 10 लोकसभा, 10 उपचुनाव जो होंगे विधानसभा, सीसामऊ से लेकर खैर से लेकर फूलपुर से लेकर कुंदरकी से लेकर कटेहारी से लेकर करहल से लेकर आपका जितने उपचुनाव हो रहे हैं गाजियाबाद तक, मैं आपको दावे के साथ बोलता हूं, 3 सीट पर थी भाजपा, 3 सीट से ज्यादा जीतेगी। कितना जीतेगी टिकट वितरण होने दीजिए, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन योगी जी भारतीय जनता पार्टी के अगले पीएम हैं और अगर योगी जी को रोकने का प्रयास हुआ तो भारतीय जनता पार्टी बहुत बड़े गर्त में, बहुत बड़े गड्ढे में जाएगी। ये मेरा संक्षिप्त आकलन विश्लेषण है। आप कमेंट्स करके बताइए कि मैं कितना सही बोल रहा हूं, कितना गलत, और अगर सही बोल रहा हूं तो जरूर शेयर करिए और Sach Se Sakshatkar चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय मां भारती, जय हिंद।